हलो दोस्तो, Reader Books Club में आपका फिर से सागत है आज हम बात करेंगे एक बेहतरीन बुक के बारे में जिसका नाम है Leaders Corner The Learning Guide to Leadership जिसे Cam J. Gupta ने लिखा है इस किताब में एक पिता अपने बेटे को बताते हैं कि कैसे नोंने 11 Core Golden Rules और Principles फालो करके लोगों के बीच इतना नाम और शहरत कमाई ये कैसी किताब है जो पूरी तरह आपकी जिन्दगी बदल देगी और आपको नाम शहरत और सफलता के रास्ते से कभी भटकने नहीं देगी इसे पहले भी ऑथर दो और बहतरी इन बेस्सेलिंग किताबे लिख चुके हैं Make Your Time Right and I Am Online इन सभी किताबों के लिंक डिस्रिप्शन में दिये गए हैं इमिरिटली बुक को और करके इनको और भी डीटेल में समझें चैनल को इमिरिटली सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी इमिरिटली लाइक कर दें ओथर अपनी इस कोट को बहुत मानते हैं जहां वो कहते हैं और उन्होंने अपने 20 साल के लंबे करियर में अब तक बहुत लोगों को उनके ड्रीम को चीव कराने में मदद किया है साथ-साथ बहुत से लोगों को एक बहतरी लीडर्शिप पोजिशन तक पहुचाने के लिए भी गाइड किया है तो चले इन 11 रूल्स को डीटेल में समझते हैं ताकि आप सब भी सफलता की उन्चायों तक पहुच सके सबसे पहले जो चीज़ आपको समझनी है वो ये है कि एक लीडर कौन होता है एक लीडर की क्या डेफिनिशन है और क्वालिटी क्या है एक लीडर पहले खुद को अंदर और बाहर से पहचानता है फिर अपने गोल्स और विजन को बनाता है उसके बाद वो अन लोगों को पहचानता है जो उनके लिए उनके विजन और आइडियास पर काम करे वो सिर्फ उनको पहचानता है जिनकी सोच और ख्याल उन से मिलते हैं एक लीडर कभी भी दूसरों पर वो करने का दबाब नहीं डालता है जो वो चाहता है बलकि वो अपनी टीम को सुनता है और उनके नजरे और ख्याल को शेयर करने के लिए एंकरेज करता है उस अपने प्लान्स और एक्शन्स पर कोई शक्त नहीं होता वो अपने फैसलों की पूरी जिम्मदारी लेता है वो एक फेथ और बिलीव का माहौल बनाता है और लोग ऐसे माहौल में एक दूसरे के नजरे की कदर करते हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं वो लोगों की तारीफ या किटेसाइज करने में नहीं शर्माते हैं कोई भी लीडर पैदा नहीं होता ऐसी अंकिनत कहानिया हैं जिनमें लोग कुछी पलों में सफलता को पा लेते हैं पर सिर्फ वो ही लोग जानते हैं कि उस पल को पाने के लिए वो कब से मेहनत कर रहे हैं? इस दुनिया में सब कुछ सीखा जा सकता है, लीडर्शिप भी. एक इनसान लीडर्शिप के स्किल में मेहनत करके सीख सकता है और जिसमें आगे वढ़ने और डिसिप्लिन रहने की चमक होती है, वही लीडर्शिप की पोजिशन तक पहुच पाता है. रूल नंबर टू. प्राब्लम्स एन चैलेंजस. प्राब्लम्स और चैलेंजस आंधी और तुफान की तरह होते हैं. आप इने काबू नहीं कर सकते. यह जब भी सामने आते हैं, तो आपको इनसे उभरने और खुद को एक स्वरक्षी जगए पर ले जाने की कोशिश करनी चाहिए. प्राब्लम्स एन चैलेंजस इन लीडर्शिप इनसान काँच की तरह होते हैं, उन्हें बहुत आराम से सभालने की जरत होती है. अगर आप उनके ख्यालों को रोज साफ किये बिना फिर से भर देंगे, तो वो डल बढ़ सकते हैं. अगर आप सबको एक दूसरे के बहत करीब रखेंगे, तो वो जगह की कमी होने से तूट सकते हैं. अगर आप उन्हें एक दूसरे से बहुत दूर रखेंगे, और लगबग सभी लोगों का लीडर को इन सबसे निपटना पड़ता है जो लीडर्शिप का सबसे बड़ा चैलेंज है बहुत से ऐसे चैलेंजेस आते हैं जो कलपना से परे होते हैं और जो लीडर्स की जिंदगी में आते रहते हैं इन चैलेंजस से बचने का कोई रास्ता नहीं है, बस लगातार सीखते रहना और समझने से ही इन सबसे निप्टा जा सकता है Problems और चैलेंजस अलग लेवल पर किसी भी रूप में सामने आ सकते हैं साथ मिलकर हर कोई चीज हासिल कर पाता है, कोई भी अकेला अपने कंदों पर सारे बोज को उठा नहीं सकता है लगातार चेक और फीडबैक मेकैनिजम से इन परिशानियों से उबरा जा सकता है ऐसी बहुत से चीज़े हो सकती हैं जिन पर आपको टाइम टू टाइम ध्यान देना पड़ सकता है कभी-कभी लीडर्स अपनी नजरिये में इतने घुसे होते हैं कि वो खुद को परफेक्शनिस्ट मानते हैं इस तरह का attitude खुद को टीम के लिए बहुत नुकसान दे हो सकता है एक लीडर को अपनी टीम के साथ सारी positivity शेर करनी चाहिए और सारी negativity को अपने अंदर रखना चाहिए इससे पूरा प्रसेस बहुत मस्बूत बन सकता है एक लीडर का विजन ही किसी भी काम की नीव बनता है अगर एक इनसान विजनरी नहीं है तो वो लीडर नहीं बन सकता और नहीं उसके followers हो सकते हैं लीडर के सबसे जरूरी कामों में से एक है सही लोगों को चुनना ऐसे लोग जिनका दिल और दिमाग सही जगा हो लीडर को ऐसे लोगों की तलाश रहती है जिनके ख्याल पॉजिटिव हो साथ ही उनके पास कौशल भी हो सही टेक्नोलजी से कम्टिकेशन का एक स्मूथ फ्लोग बनता है सही टेक्नोलजी से लेटेस रिक्वार्मेंट का बेस्ट कॉलिटी परक्ट बन सकता है साथ ही सही टूल्स की मदद से रिसॉर्सेस के हिसाब से वो एकनॉमिक लेवल तक बहुँच सकते हैं और ग्रोथ एक्टर को अप्टिमम लेवल तक बढ़ा सकते हैं लीडर्स ये कोशिश करते हैं कि सभी लोग और रिसॉर्सेस सही दिशा में हो सभी फंक्शन्स और गोल स्टैक्स पर बने रहें और लगातार परफॉर्मेंस के एफिशन्सी और सक्सेस चेक करते रहते हैं ये एक लीडर की कोर रेस्पांसिबिल्टी है कि वो लोगों को हमेशा सीखने और जाचने की रहा पर बनाये रखें और ये evaluation और feedback का process एक productive environment में होना चाहिए लोग सच्चे और सामने रहकर लीड करने वाले लीडर्स को सराते हैं ना कि उनको जो boardroom में बिना किसी असल योगदान के काम करते हैं लोगों को ये पता होना चाहिए कि वो सही हातों में हैं और सही लोगों के लिए काम कर रही हैं जिनमें बुरे हालातों में भी दुनिया का सामना करने के लिए उनके साथ खड़े रहने की हिम्मत और ताकत है लीडर्स को अपने रास्ते में बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है जब हालात बुरे हों तो लीडर्स को अपना focus vision नहीं खोना चाहिए और उन हालातों में खुद को ढालते हुए उनसे निकलने का रास्ता बनाना चाहिए सबसे बड़ी quality जो लीडर्स को औरों से अलग बनाती है वो अच्छे learner होते हैं वो एक जैसे नहीं रहते हैं और हमेशा सीखते और बढ़ते रहते हैं आगे बढ़ते रहने के लिए सीखते रहना ही एकलाता तरीका है जो लोग जिन्दकी भर same experience रखते हैं वो जिन्दकी भर एक ही जगए ख़ड़े रहते हैं जबकि लीडर रोज सीखते हैं और बदलते रहते हैं और साथ ही खुद को बहतर बनाते हैं ताकि वो धुन्दले विजिन को साफ साफ देख सकें दिमाग सभी positive और negative ख्यालों को सुचता है दिमाग को positive ख्याल देना बहुत ज़रूरी है एक काम पर ध्यान लगाने से performance की quality और quantity दोनों बढ़ती हैं पास्ट में क्या हुआ और feature में क्या होगा ये सोचने की जगा present पर focus करने से आप better position में हो सकते हैं सभी के पास दिम में 24 घंटे ही हैं वो उसमें क्या करते हैं वही एक इंसान के भविशे को बनाता या बिकारता है अगर वक्त इंसान के काबू में हो तो उसके पास सभी काम सही से करने का बहुत सा वक्त होगा जिन लोगों में आगे बढ़ने और leadership position को पानी की जिद होती है वो अपने self-discipline की आदत से बुरे हालातों से भी उभर जाते हैं Self-Determination और Discipline से लीडर्स ऐसी आदते और character बना लेते हैं जिससे वो अपने काम की ownership लेते हैं और जो भी वो करते हैं उसकी पुरी जिम्मेदारी भी लेते हैं Rule 5, Emotions हमारे अंदर लगातार Emotions बहते ही रहते हैं बस कुछ लोगों में ये थोड़े जादा और कुछ लोगों में थोड़े कम हो सकते हैं इस दुनिया में सब कुछ लोगों की मदद से होता है और लोग भावनाओं के आधार पर काम करते हैं और ये भावनाएं किसी individual के action से बनती हैं लीडर्स कोई भी emotions दिखाते हुए बहुत खयाल और साथधानी रखते हैं क्योंकि उनका एक गलत कदम और कमजोर emotion सालों के बनाए सामराज्य को मिट्टी में मिला सकता है जब चीजे सही नहीं जा रही हों तो इतने pressure में भी emotions को काबू में रखने के लिए बहुत skill और practice की ज़रुत पड़ती है How to control emotions किसी भी अच्छे बुरे हालातों में कोई भी reaction देने या कोई emotion दिखाने से पहले एक second का pause लें और उसके effect के बारे में सोचें किसी negative situation में उन चीजों पर ध्यान ना दें जो आपके काबू में नहीं है सिर्फ उन पर ध्यान दे जो आपके काबू में है उस पल में चीएं सभी फैसले present environment में ले अगर आप past scenarios पर अपने emotions को अधरित करेंगे तो इससे present को नुकसान पहुचेगा दिमाग और emotions को काबू करने से हालात बदले जा सकते हैं आप चीज़ों का adapt कर सकते हैं इसका इशारा इससे मिलता है कि आप बदलना और adjust करना चाते हैं अगर आप नई चीज़े explore और experiment करना चाते हैं तो इससे पता चलता है कि आप growth और change के लिए open है Adaptable leaders वहाँ एक अफसर देखते हैं जहां दूसरे failure देखते हैं जो भी एकी चीज़ से चिपका रहता है और हालात के इसाब से बदलता नहीं है वो सिर्फ नुकसान और failure का सामना करता है कोई भी हालात या चीज़े जब काबू से बाहर हो जाती हैं तो Adaptable leaders उसी में अपना focus adjust करने की कोशिश करते हैं वो खुद से बात करते हैं और चुनने के लिए options देखते हैं वो अपनी गलतियां मानते हैं और उनसे सीखते हैं दूसरों पर इलजाम ना डालकर वो अपने बहतर बनने के areas को मानकर मजबूत long term रिष्टे बनाते हैं Adaptable leaders बदलाव में भरोसा रखते हैं बदलाव लाने के लिए आपको present situation को समझना होगा और future position को भी जहां आप होना चाते हैं साथ ही उस बदलाव से होने वाले असर को भी Adaptability और Change, Strength, Persistence और Quick Decision Making का इशारा है सभी बहतरीन leaders में high level integrity होती है मुश्किल वक्त और चुनातियों में पहाड की तरह खड़े रहना मुश्किल होता है पर वो खुद को ऐसे ढालते हैं चाहे सामने कुछ भी आए वो अपने रास्ते से नहीं हिलते हैं वो टीम के input और output की कदर करते हैं इससे ऐसी टीमों को lead करना आसान होता है जो leader के फैसले और actions पर भुरुसा रखते हैं इससे वो वक्त बरबाद करने के जगा काम पर ध्यान दे पाते हैं वो अपनी बात को open और सीधा रखते हैं stability से leaders को अपने आसपास के लोगों से एक long term और productive relationship बनाने में मदद मिलती है इसे भरोसे मंद रिष्टो का माहौल बनाने में भी मदद मिलती है रूल 8, critics and negative thinker leaders को बहुत तरह के लोगों से निपटना पड़ता है हर इनसान की अपनी राय और अपना नजरिया होता है जरूरी नहीं है सब लोग जिनसे भी वो मिलें वो उनकी तरफ हो कुछ उनके खिलाफ हो सकते हैं और कुछ उनके साथ एक लीडर को criticism का शांत रहकर सामना करना चाहिए इससे लोग उन्हें जादा पसंद करते हैं और उन पर जादा भरोसा रखते हैं ख्यालों का जिन्दगी बनाने और बिगारने में एहम रोल है अगर एक इनसान के ख्याल positive है तो वो उसे सफलता की रहा पर ले जाएंगे और अगर किसी इनसान के ख्याल negative है तो वो उसे failure की रहा पर ले जाएंगे एक लीडर को इन ख्यालों का खास ध्यान रखना होता है अगर उसे negative ख्याल आए या negative दिशा में जाने लगे तो वो और आगे नहीं बढ़ पाएंगे और हो सकता है अपनी current position भी खो दें जो उन्होंने कड़ी सालों की मेहनत और positivity के साथ पाई थी Negative thoughts, sensible और responsible फैसले लेने से रोखते हैं Negative thoughts कई बार एक इनसान को किस्मत पर depend कर देते हैं हालकि मेहनत के साथ किस्मत में भरोसा रखना और बिना कोई काम की भरोसा करने में फर्क होता है एक negative mindset के साथ एक आदमी अपनी असल हालत नहीं देख पाता है उसे एकसर यही महसूस होता है कि उसे किसी बदलाव की जुरुत नहीं है जब एक इनसान बिना दूसरों को जिम्मतार बताकर अपनी गलतियों को मानता है तभी वो negative mindset से बाहर आ सकता है एक बार इनसान परिशानी की जड़ को समझ ले तो वो blame game खेलने की जगा परिशानी को खत्म करने की कोशिश करता है एक बार इनसान core problem समझ ले तो वो उसके resolution तक बहुत सकता है टाइम management की सबसे ज़रूरी बात यह है कि time leakage को fix करना जिसका मतलब है कि तुरंट उन कामों को बंद कर देना जिसमें आपका वक्त गोली के तरह जाता है और जिसे हम time killer कह सकते हैं वो जाने अंजाने में वक्त बरबात करते हैं अगर एक इनसान समझदारी से सही फैसले ले तो यह वक्त बचाने का सबसे अच्छा तरीका हो सकता है लीडर्स को भी सही फैसले जल्द ही लेने होते हैं कोई भी जो बिना सोचे समझे और प्लैन किये कोई काम करता है वो बाद में पस्ताता है और फिर उस काम को करने में बहुत सा वक्त बरबात करता है सबसे बड़े टाइम किलर में से एक है किसी काम को बिना किसी कारण के टालना जिस भी इनसान को ये टालने की बेमारी होती है वो अपने किसी भी काम को कभी भी वक्त पर पूरा खत्म नहीं कर सकता है टास्क डिफाइन होने चाहिए उनकी वैलू और इंपोर्टन्स के बेस पर उनको टाइम स्लॉट में अलोट किया जाना चाहिए अगर लोग वैली टास्क को ज़ादा टाइम और high value task को कम time दिया जाएगा तो आखिर में वक्त की बहुत बर्बादी होगी किसी काम पर बिना ध्यान दिये गई महनत से उस काम को पूरा करने में double time लगता है जब भी कोई काम से दूसरे पर छलांग लगाता है और फिर से पिछले काम को करता है इसमें बहुत से energy जाती है साथी काम को दुबारच से शुरू करने में बहुत सा दिमाग भी लगता है वक्त की सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि किसी काम को करने से ज़ादा वक्त उस काम को सोचने में लगता है और अक्सर लोगों को काम लिए बैठे रहने की आदत होती है एक बार इंसान काम की एहमेद समझ कर टास्किस बनाना सीख ले तो वो अपने प्रेजन्ट और फ्यूचर का बहुत सा वक्त बचा सकता है लीडर्स को अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल जिंदगी में संतुलन बना कर रखना होता है अगर वो ऐसा नहीं कर पाते हैं तो इससे उनके और उनके परिवार पर नेकेटिव असर पड़ता है कोई भी इंसान अपने काम और प्रोफेशनल लाइफ की कीमत पर अपने परिवार को खोना नहीं चाहता इसलिए एक लीडर्स अमजदारी से अपनी जिंदगी के हर इंसान को अपना बग देता है विजन फॉलवर्स और टीम्स को आगे बढ़ने की दिशा देता है इसे दिमाग एक मकसद की तरफ फोकॉस रहता है विजन के आधार पर क्लियर गोल्स और टार्गे टीम के फॉलो करने के लिए स्टैंडर्ड और प्रोटोकॉल सेट करने में मदद करते हैं विजन के साथ एक लीडर फैसला करता है कि उसे कौन से साधन और लोगों की जुरत है विजनरी लीडर्स और टीम्स का एक एक एकुरेट रोल और स्ट्रक्चर होता है उनके पास आगे बढ़ने का एक साफ रास्ता होता है डिफाइन पाथ और गोल्स के होने से नेगेटिवटी नहीं होती है और लोगों की रिष्टे मस्बूत होते हैं और विजन की मदद से सही गाइडलाइन्स और फोकस मिलता है एक विजनरी माइन हमेशा एक कदम आगे की सुचता है एक अलग और बड़े विजन के साथ लीडर तेजी से आगे बढ़ते हैं अगर कोई बढ़ना और टॉप पर रहना चाहिए तो ये वो एक खासियत है कि इनसान को हमेशा सीखते और आगे बढ़ते रहना चाहिए एक ख्याल आना और एक सपने देखना सबसे पहला स्टेप होता है अगर एक लीडर एक मिनिंगफुल ट्रीम देखने की हिम्मत करे तो वो खुद के और दूसरों के लिए एक विजन बना सकता है बिना दिमाग में बनाए कोई भी आइडिया हासिल नहीं किये जा सकते हैं शुरू में ये मंजल से बहुत दूर लग सकता है और ऐसा लग सकता है कि इस सपने को हकीकत बनाना लगबग नामौमकिन है लीडर्स अपने दिमाग के आइडियाज और अपने सपनों के बारे में लगातार सोच कर और उनके बारे में बात करके उन्हें आकार देते हैं एक बारे एक आइडिया मजबूत विजन बन जाए तो उसके बाद बारी आते हैं उसे शेर और उसके बारे में बातचीत करने की आपको इस आइडिया को जितने इन लोगों के साथ हो सके शेर करना होता है इससे basic concept और आइडिया validate होता है जब लीडर्स इस दौर से गुजरते हैं और उनके आइडियाज और विजन का लोगों पर एक गहरा सर पड़ता है तो इससे उन लोगों लीडर की जिन्दी बदलने में मदद मिलती है courage यानि की साहस एक ऐसी चीज है जिसे इनसान को risk लेने और सीमाओ को लांगने टॉप पजिशन पाने और डर से उपर उटने में मदद मिलती है साहस ही winners को losers से अलग करता है और यही खासियत leaders को followers से अलग करती है बिना साहस के leader बनना लगबग नमुमकिन है जिन लोगों में साहस की कमी होती है वो कभी सफल नहीं हो सकते है साहसी leader हमेशा भरोसा लेकर चलते हैं और लोगों को प्रभावित करते हैं अगर एक इंसान risk-free life जीता है तो उसके आगे बढ़ने के मौके भी कम हो जाते हैं लीडर्स अपने साहस के कारण ही calculated और bold risk लेते हैं जिससे उन्हें top पर पहुँचने में मदद मिलती है और इसी से लोग भी प्रभावित होते हैं Relations Leadership का असली मतलब है रिष्टे बनाना और उन्हें निभाना वो जितना अच्छे से रिष्टे बना कर उन्हें निभाते हैं उसी से उनके followers बनते हैं Leaders हमेशा लोगों से मिलने जुलने और long term relationship बनानी के लिए उत्सुक रहते हैं वो हमेशा अपने शब्दों का मान रखते हैं वो सिर्फ वही commit करते हैं जो किया जा सके और इसी से एक वरोसिमन रिष्टा बनता है Leaders are natural networkers Leaders natural networker होते हैं Leaders दूसरों से रिष्टा बनानी के लिए हमेशा एक positive approach रखते हैं और हमेशा negative element को ignore करते हैं वो connections और relationship की value जानते हैं इसलिए वो किसी से रिष्टा बनाने में हिच्चिचाते नहीं हैं वो हमेशा इंजानों से बात शुरू करने का तरीका ढूनते रहते हैं Rule 11 Goals and Ambitions Leaders के पास vision होता है और उस vision को बनाने के लिए उन्हें goals बनाने पड़ते हैं ताकि एक दिशा मिल सके Goal set करना बहुत ज़रूरी है Goal set करते वक्त ये बहुत ज़रूरी है Written Goals लिखे हुए goals को roots देखा जा सकता है Self-discipline और Determination के साथ Leaders को अपना goal set करना चाहिए ऐसा बहुत बार होगा जब आपको Leadership के रास्ते पर मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा येक लीडर का goal होना चाहिए कि वो बिना अपने काम के जुनून पर असर डाले इन मुश्किलों का सामना करे उन्हें खुद को ऐसे train करना चाहिए कि वो इन failure से ना डरे पुरी ताकत और motivation के साथ उससे लड़े अपने plans को बदले पर outcome पर focus रहे Ambition एक इनसान की aim की तरफ पूरे force और passion से आगे बढ़ने में मदद करता है Ambitious लोग बहुत आगे तक जाते हैं और इसका लोगों को वहां तक पहुचाने में एहम रोल है जहां हो पहुचना जाते हैं कोई भी leader जो motivated हो और अपनी team और followers में motivation लाता है एक common goal को achieve करने के लिए वो जादा रफतार से आगे बढ़ता है leadership एक सफर है जिसका genuine leaders दिल से मजा लेते हैं final goals और achievement की गिंती होती है पर जादा ज़रूरी वो लोग हैं जिनसे आप सफर में जोड़ते हैं जो रिष्टे आप बनाते हैं जो जिन्दगी आप जीते हैं जो चीज़े आप सीखते हैं तो अगर आपको ये वीडियो आपको पसंद आई होगी हमने इस वीडियो में बुक्स के maximum points को cover किया है पर इस बुक में इतनी चोटी चोटी बारिक्यां दी हुई है कि उन्हें बुक से ही पढ़ा जा सकता है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो इमेरिटल इस बुक को आउडर करके इसको और भी डीटेल में समझें लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है तो अगर इस वीडियो को आपने ध्यान से नहीं देखा है तो इसको वापस से ध्यान से देखें चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जेन्यून शेरिंग को कमेंट बॉक्स में डालें और अगर आप हमसे कॉलाबरेशन या प्रोमोशन में हल्प रेना चाहते हैं तो हमें इमेल करें अगर आपको लगता है ये वीडियो दूसरे लोगों को भी लाइफ में हेल्प कर सकती है तो सब के साथ इसे शेयर भी करें चल्दी मिलेंगे और भी भैतर वीडियो के साथ तैंक ये सो मच